Hello everyone, welcome to Study IAS. A very good good morning to all of you. कैसे हो गाइस आप सब? आज की क्लास रहेगी डेली प्रीलिम्स 21 MCQ, जो अपनी सीरीज चल रही है जिसमें हम सुबह 9 बजे डेली के MCQ करते हैं करंट अफेयर के। उसी सीरीज में हम आगे बढ़ते हुए आज भी क्लास लेंगे। क्लास को स्टार्ट करने से पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा STUDY IAS को। This class is presented by me, that is Ankita Jindal. Guys, let me know that I am audible and visible to you clearly. Audible, visible, fine है क्या? हमारी दो क्लास होती है, एक सुबह 9 बजे जो अभी हम ले रहे हैं और एक शाम को 6 बजे होगी। ज्योग्राफी की सीरीज चल रही है, उसमें हमने काफ़ी सारा पोर्शन क्लियर कर लिया है और अभी भी सीरीज चल रही है, सो आप उसमें एनरोल कर, उसमें ज्वाइन करना मत भूलिए। Unacademy प्लस पे अमन सर क्लास लेते हैं, डेली करंट अफेयर शो लेते हैं जिसमें Hindu Express everything is covered by him, तो उन्हें ज्वाइन करना मत भूलिएगा। आप लोगों के लिए एक सरप्राइज है कि Unacademy ने अब GS के लिए और ऑप्शनल के लिए जो subscription है उन दोनों को अलग-अलग कर दिया है, यानी कि अब आप पूरी तरीके से अपने ऑप्शनल पे फोकस कर पाएंगे। अब आप अपने ऑप्शनल पे ध्यान दे पाओगे और उसे क्लियर कर पाओगे। ओके, अगर आप 31 OCTOBER से पहले लेते हो तो आपको एक के लिए पे करना है, लेकिन अगर आपने देरी कर दी तो आपको दोनों के लिए पे करना पड़ेगा। और STUDYIAS का कोड यूज करना दैट इज मैंडेटरी, ये आपको यूज करना है ताकि आपको 10% का डिस्काउंट मिल जाए। Good morning everyone. Okay, ये इस हेल्पलाइन नंबर पे आप क्वेरी अपनी डाल सकते हैं अगर कुछ है तो। चलिए, अभी आप लोगों को सभी क्वेश्चन के आंसर करने हैं, बहुत अच्छे से आंसर करने हैं। कोई भी स्टूडेंट रिलैक्स होके नहीं बैठेगा, सबको अच्छे से इंटरेक्ट करके आंसर करने हैं। जैसे ही स्क्रीन पे आप क्वेश्चन देखते हैं सेल्फ रीडिंग करिए और इसको आंसर करिए। रिसेंटली हिमल संरक्षण प्रोग्राम हैज बीन लॉन्च, एक ही प्रोग्राम है, ये लॉन्च हुआ है। इट इज रिलेटेड विद, ये किस चीज से रिलेटेड है? To protect state butterfly, to protect snow leopards, to protect Himalayan langur, to protect Bengal tiger. बताइए। ओके, वेरी सून एक ऐसी वीडियो भी आएगी जिसमें लास्ट 1 ईयर का करंट अफेयर आप लोगों के लिए अच्छे से कवर हो जाएगा। You said B, right. Everyone must answer, answer. Himal संरक्षक एक प्रोग्राम अभी लॉन्च हुआ है, वो किस चीज से रिलेटेड है? क्या वो बटरफ्लाई से है, स्नो लेपर्ड से है, हिमालयन लंगूर से है या बंगाल टाइगर से है?
हम्म, बी और सी, राइट। चलिए आगे, ए भी है, यानी कि कंफ्यूजन है काफी, आप लोग सीए को अच्छे से नहीं कर रहे हो, करंट अफेयर पे पूरा फोकस नहीं है। Right answer is B, snow leopard. Snow leopard के लिए हिमल संरक्षक प्रोग्राम जो है ये लॉन्च करा गया है, क्योंकि स्नो लेपर्ड जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड हो गए हैं और इनका स्टेटस क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, दैट्स वाई उनको अभी प्रोटेक्ट करना जिम्मेवारी बन गई है। इसके लिए अलग-अलग प्रोग्राम लॉन्च करे जाते हैं, जैसे इससे पहले G S L A P करा गया ग्लोबल लेवल पे जो था, प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड लॉन्च किया गया। अब ये हिमल संरक्षक प्रोग्राम करा गया है कि अब उसकी संरक्षा की जाएगी, सुरक्षा की जाएगी। ट्वेंटी थर्ड ऑफ OCTOBER को स्नो लेपर्ड डे था, जिसमें इंडियन गवर्नमेंट ने एक कम्युनिटी वॉलंटियर प्रोग्राम जिसका नाम है हिमल संरक्षक प्रोग्राम को लॉन्च करा गया ताकि स्नो लेपर्ड का, अ, प्रो-, स्नो लेपर्ड को प्रोटेक्ट किया जा सके, right. Consider the following statement about the snow leopard. अभी ये क्वेश्चन है स्नो लेपर्ड से related. Snow leopard is in list of 21 critically endangered species. Second कहता है कि project snow leopard was launch in, uh, 2009 to promote an inclusive and participatory approach to conserve snow leopard and their habitat. Right code आप लोगों को बताना है, one only, two only, both या नन। बताइए। ये शिवांगी राइट, उसका आंसर बी था। अब इसको आंसर करिए कि स्नो लेपर्ड से रिलेटेड क्वेश्चन है। पहला कहता है कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज में इंक्लूड है। सेकंड कहता है कि इसके लिए प्रोजेक्ट स्नो लेपर्ड 2009 में, अ, लॉन्च करा गया था ताकि to promote an inclusive participatory approach to conserve snow leopard और देयर हैबिटेट, लेपर्ड को बचाने के लिए और हैबिट, उसके हैबिटेट को बचाने के लिए, right. Okay, so right answer is C, बिल्कुल सही, C is the right answer, बिल्कुल इजी है, हमने पहले भी ऑलरेडी इसको बात कर लिया है। स्नो लेपर्ड क्रिटिकल एंडेंजर्ड है और इसके लिए प्रोजेक्ट स्टार्ट करा गया था 2009 में। इंडिया में तीन ऐसी जगह हैं जहां पे स्नो लेपर्ड को बचा के रखा जाता है, उसको प्रोटेक्ट किया जाता है। वो जगह कौन सी है, लैंडस्केप कौन है, उसका नाम क्या है? One is Hemis Spiti across Ladakh and Himachal Pradesh. Himachal Pradesh और लद्दाख के बीच में एक जगह है हेमिस स्पी-, हेमिस स्पीति, वहां पे लैंड, ये लैंडस्केप है जिसमें स्नो लेपर्ड को प्रोटेक्ट करके रखा गया है। नंदा देवी और गंगा, अ, गंगोत्री जो कि उत्तराखंड में है, वहां रखा गया है। कंचनजंगा और तवांग अक्रॉस द सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। तो आपको ये तीनों लैंडस्केप याद रखनी है। Okay, Hemis Spiti, Nanda Devi Gangotri, Kanchenjunga, Tawang across Sikkim and Arunachal Pradesh.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider the following statement about national biopharma mission. National biopharma mission से रिलेटेड क्वेश्चन है ये। It is an industry academia collaborative mission for accelerating biopharmaceutical development in the country. Government has launched Innovative in India I3 program to create an enabling ecosystem to promote entrepreneurship. C कहता है दोनों सही हैं, डी कहता है कि एक भी सही नहीं है। सो आंसर इट कि एक्चुअली में सही क्या है, बताइए। ऑलराइट, सो आप लोगों ने बोला कि इसका आंसर सी होगा। चलिए ठीक है, नेशनल बायोफार्मा मिशन था ये। Done, C is the right answer. आप सब आंसर नहीं कर रहे हो गाइस, ऐसे ही बात ही नहीं बनने वाली है, ऐसे आप लोगों को नहीं आएगा, मुझे मेरा कुछ नहीं जा रहा है, आप लोगों को समझ नहीं आएगा, ठीक है, तो प्लीज आंसर करिए। नेशनल बायोफार्मा मिशन जो है वो इंडस्ट्री और अकेडमिया कोलैबोरेटिव मिशन है, यानी कि इंडस्ट्री और एजुकेशन ने मिलकर इस मिशन को लॉन्च करा है ताकि इन कंट्री में जो बायोफार्मास्यूटिकल डेवलपमेंट है उसकी हो सके, बायोफार्मास्यूटिकल एक अच्छे लेवल पर पहुँच सके, उसकी डेवलपमेंट हो सके। इसके लिए गवर्नमेंट ने एक इनोवेटिव इन इंडिया, जिसका नाम है I three, I आई आई हो गया ना, इनोवेटिव इन इंडिया, यानी कि इनोवेट इन इंडिया, इस ये प्रोग्राम लॉन्च करा है ताकि एक ऐसा अच्छा इकोसिस्टम बन जाए जिसमें बायोफार्मास्यूटिकल को भी प्रमोट करा जाए और एंटरप्रेन्योरशिप भी जनरेट करी जाए, उसको भी प्रमोट करा जाए। ओके, तो ये दोनों चीज इसी से रिलेटेड है, दोनों सही हैं। National Biopharma Mission was launched in 2017 and 50% co-funded by the World Bank loan. यानी कि ये जो बायोफार्मा मिशन है वो 50-50 बेसिस पे है, 50 इंडियन गवर्नमेंट ने दिया है, government of India and ratio World Bank. World Bank से हमने पचास, 50% का लोन लिया है और फिर हमने इस मिशन को फंडेड करा है। It is implemented by the Biotechnology Industry Research Assistance Council यानी कि बिराक। किसके द्वारा इसको लॉन्च करा गया, इंप्लीमेंट करा गया है? बिराक के द्वारा। बायोफार्मा से बिराक, आप इसको मतलब बी बी है स्टार्टिंग में, तो इस तरह से भी याद कर सकते हो। अब बिराक क्या है? बिराक एक पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है that setup by the department of biotechnology, और ये जो पब-, अ, बिराक है डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के द्वारा इसको सेटअप करा गया है। इज दैट क्लियर? क्लियर है क्या?
Recently Kapila programme has been launched. Kapila एक प्रोग्राम है वो लॉन्च करा गया है, वो किस चीज से रिलेटेड है, उसको आंसर करिए। Student will get benefit from invention by patenting them. Student and science have to be more, uh, more aware of protecting intellectual property. दोनों सही है इस, इससे रिलेटेड, कपिला प्रोग्राम से रिलेटेड, या दोनों गलत हैं? फास्टली आंसर, टू आंसर, बताइए क्या सही आंसर होगा इसका। Okay, you said C. Others? Kapila programme किस चीज से रिलेटेड है ये? करंट अफेयर में है गाइस, बताइए, पढ़ नहीं रहे हो क्या आप? बिल्कुल, that's why ये दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही होंगी। अभी आपने सुना होगा एपीजे अब्दुल कलाम वाला जो, अ, है उनकी उसमें ये लॉन्च करा गया है। नहीं, B is not there, C is the right answer. इसमें क्या होगा कि स्टूडेंट अपना खुद का इन्वेंशन करेंगे और उस इन्वेंट जो भी इन्वेंशन वो कर रहे हैं उसको खुद को पेटेंट भी करा सकते हैं, जिससे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का जो ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है वो प्रोटेक्ट होगी, उसकी प्रमोट भी होगी। ठीक है, लोग इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानेंगे, लोग जो स्टूडेंट है वो ज़्यादा इन्वेंशन करेंगे, साइंस ऊपर जाएगी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें होंगी। दोनों सही है। यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर ने इसे लॉन्च करा है। कल-, कपिला का पूरा नाम क्या है? Kalam programme for intellectual property literacy and awareness campaign, यानी कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के बारे में पता भी चले, इसके बारे में अवेयर भी हो लोग। On the occasion of eighty ninth birth anniversary of doctor APJ Abdul Kalam. Okay, right, so C is the right answer guys. दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल फाइन है, दोनों सही हैं। Okay, Student in higher education institution of the country are innovative, innovating constantly under the guidance of their teacher, but they are not aware of the system of filling its patent. यानी कि वहाँ के जो इन, अ, इंस्टीट्यूशंस होते हैं उनके स्टूडेंट, उन्हें एजुकेशन पता है, उन्होंने एजुकेशन ले ली, इनोवेटिव भी हैं वो, लेकिन उन्हें पेटेंट के बारे में नहीं पता। लेकिन इस कपिला प्रोग्राम के तहत वो अभी पेटेंट के बारे में जानेंगे, अपने अपने इनोवेशन को पेटेंट भी कराएँगे under the guidance of the teachers. The anti-corruption working group was recently in news. Anti-corruption working group है वो अभी न्यूज में था, वो किस चीज से रिलेटेड है? क्या वो जी फोर से रिलेटेड है, क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग से रिलेटेड है, जी ट्वेंटी से है या जी सेवन से है?
करंट अफेयर को जब आप पढ़ते हैं तो ऑब्वियसली आप एनालाइज भी करते होंगे, चीज़ों को समझते होंगे। तो ये वर्किंग ग्रुप किस चीज़ से रिलेटेड है, कहाँ पे आप लोगों ने पढ़ा है इसे, बताइए। Anti corruption working group, okay, you said G twenty, C means, चलिए ठीक है, fine, right. G twenty is the very true answer. G twenty क्या है? एक एनुअल मीटिंग है सभी लीडर्स की, सभी जो कंट्रीज हैं, जो डेवलप कंट्री है और डेवलपिंग कंट्री है, सभी के लीडर्स ने मिलके एक जी ट्वेंटी बनाया है और उनकी, uh, with the largest and fastest growing जो इकोनॉमीज है वो कंट्रीज की, uh, ने सबने मिलके एक ग्रुप बनाया था जी ट्वेंटी। इसके जो मेंबर हैं वो 85% ऑफ वर्ल्ड जीडीपी, यानी कि 100 जीडीपी है अगर वर्ल्ड की तो 100 में से 85 किसने कैरी करी हुई है? जी ट्वेंटी ने कैरी करी हुई है, and two third of its population, तो पॉपुलेशन टू थर्ड उन्होंने की हुई है। जी ट्वेंटी जो समिट हुई थी उसे क्या बोला जाता है? Summit on financial market and the world economy, उसको ये भी वर्ड बोला जाता है। सऊदी अरेबिया ने इस बार की तो जी ट्वेंटी की मीटिंग हो रही है उसे सऊदी अरेबिया ने होस्ट करेगा। Hosted the first ministerial meeting of the G twenty anti corruption working group. Okay, G twenty का इस बार क्या ये ग्रुप है? एंटी करप्शन वर्किंग ग्रुप, और उसको सऊदी अरेबिया ने होस्ट किया। Saudi Arabia hold the presidency of G twenty and it is the first Arab nation to do so. यानी कि जो सऊदी अरेबिया है ये पहली ऐसी अरब नेशन है जिसने जी ट्वेंटी को प्रिसाइड करा है, उसको होस्ट करा है। ये यहाँ से आप पढ़ लेना, लेकिन ये है जी ट्वेंटी प्लस। अभी नया क्या आया है? जी ट्वेंटी प्लस, यानी कि डेवलपिंग जो नेशंस हैं उनके लिए बना है। आप इसको जी ट्वेंटी वन भी बोल सकते हैं, ट्वेंटी थ्री भी बोल सकते हैं, कुछ भी इसका नाम दिया जा सकता है, जो कि 2003 में बना था। It was traced to Brasilia declaration. Guys पता है क्या है, अभी एंटी करप्शन ग्रुप आया ना, इससे रिलेटेड, ये जी ट्वेंटी से रिलेटेड है। अब जी ट्वेंटी से रिलेटेड कहीं से भी क्वेश्चन आ जाएगा। ओके, तो क्वेश्चन आपको हर तरीके से प्रिपेयर रहना है। G twenty plus was traced to the Brasilia declaration, यानी कि इस डिक्लेरेशन के तहत ही आया था Brasilia, signed by the foreign minister of India, Brazil and South Africa. तीन ब्राजीलिया, ब्राजील, जी, जी से आप करोगे साउथ अफ्रीका और फिर ईया से करोगे इंडिया। ओके, इन तीनों कंट्री ने मिलके, इन तीनों कंट्री के फॉरेन मिनिस्टर ने मिलके एक, अ, जो है साइन करा था, जिसमें क्या था, जी ट्वेंटी प्लस 2003 में। It is responsible for 60% of the world population, 26% of world agriculture export and 70% of farmers. Okay, uh, Shubham, आप करंट अफेयर जो करते हो, आप हिंदू को फॉलो करिए और STUDYIAS पे करंट अफेयर की क्लासेस भी होती हैं तो आप उन्हें फॉलो करिए। सेकंड थिंग, आप अगर सिर्फ MCQ भी करते हो तब भी बात बन जाएगी, क्योंकि डेली MCQ के जो टॉपिक्स हैं उन्हीं में से क्वेश्चंस लाए जाते हैं आप लोगों के लिए। ओके, बेटर ज़्यादा कब रहेगा, जब आप करंट अफेयर करते हो और उसके बाद MCQ की क्लास करते हो, ज़्यादा बेटर वो रहेगा। ओके, या फिर पहले MCQ कर लो फिर सीए कर लो, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। बट, अ, मतलब MCQ करने से आपको पता चल जाता है कि क्या-क्या करना है, क्या स्किप करना है, किस तरीके से करना है, आपकी प्रैक्टिस हो जाती है। Consumer price index for industrial worker is used for CPIIW। क्या है ये, किस चीज़ के लिए यूज होता है? प्राइस फ्लक्चुएशन, अ, मेजरमेंट के लिए, ग्रोथ मेजरमेंट के लिए, डिटरमाइनिंग डियरनेस अलाउंस के लिए, इम्प्रूव, अ, रूरल वेज। किस चीज़ से ये रिलेटेड होता है, किसके लिए ये यूज होता है? यस, द हिंदू से। ओके, टू फास्ट। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए बना है CPIIW, वो किस चीज़ के लिए यूज होता है? प्राइस फ्लक्चुएशन मेजरमेंट के लिए, ग्रोथ मेजरमेंट के लिए, डिटरमाइनिंग डियरनेस अलाउंस के लिए या फिर इंप्रूव रूरल एज के लिए? गलत, डियरनेस अलाउंस के लिए। C is the right answer. Okay, किस चीज़ के लिए होता है? डियरनेस अलाउंस के लिए। अभी हम पढ़ते हैं कैसे। CPI या फिर market basket is an index. It is used to calculate the retail inflation in the country. Country में रिटेल इन्फ्लेशन किस तरीके से इन्फ्लेशन जो बढ़ रहा है रिटेल में, यानी कि छुटपुट छुटपुट छोटे छोटे उसमें किस तरह बढ़ रहा है, उसको कैलकुलेट करने के लिए इसको, अ, देखा जाता है। It is a measure of the change in price and level of basket of consumer good and service bought by the household. Household के द्वारा जो सर्विसेज और गुड खरीदे जाते हैं उसमें जो चेंज आता है उसको ये चेक करता है। लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, हमने गाइस यहाँ पे CPI आप लोगों ने सिर्फ CPI पढ़ा, हमने IW भी तो देखा है ना, IW आपने स्किप कर दिया, यानी कि इंडस्ट्रियल वर्कर के भी बारे में उन्होंने पूछ रहे हैं वो।
ठीक है, अगर सिर्फ सीपीआई होता then we can say that A is the right answer. Yes, price fluctuation के लिए बात हो रही है, but he is asking about the industrial worker also, right? तो वो चीज आपको ध्यान रखनी है कि उनके लिए जो डियरनेस अलाउंस उन्हें मिलता है उसको डिटरमाइन करने के लिए काम करता है। अभी फिलहाल में क्या हुआ है कि लेबर और एम्प्लॉयमेंट मिनिस्ट्री ने रिवाइज करा है बेस ईयर को। बेस ईयर का मतलब जब उसको चेंजेस को चेक करेंगे तो एक बेस, कोई ईयर जो है वो बेस लिया जाता है, एज अ बेस माना जाता है, और उसके हिसाब से करंट ईयर में कितनी चेंजेस आए हैं उसको चेकआउट करा जाता है। पहले 2001 लिया था लेकिन अब उसको चेंज करके 2016 ले लिया है। तो अभी बेस ईयर क्या होगा, 2016 होगा। CPI IW, it is used for measuring inflation in retail prices and also used to regulate the dearness allowance of government staff and industrial worker. Industrial worker के केस में इन्फ्लेशन जो होता है प्राइसेस में या किसी भी चीज़ में अलाउंस को रेगुलेट करने के लिए, उसके लिए इस सीपीआई आईडब्ल्यू का यूज होता है, as well as to revise minimum wages in scheduled employment, और जो minimum wages at least provide कराए जाने चाहिए वर्कर को, उसके लिए भी सीपीआई आईडब्ल्यू का यूज होता है। Is that clear now? हमने वहां पे आईडब्ल्यू भी मिक्स करा था ना, सीपीआई आईडब्ल्यू पूछा है, खाली सीपीआई पूछ रहे होते अगर, then ये ठीक था, A will be right answer, but I W industrial worker के बारे में पूछ रहे हो तो डियरनेस अलाउंस आएगा। इंप्रूव, इन्होंने बोला है फोर्थ स्टेटमेंट में improve rural wage. Rural wage क्या होता है? कुछ भी नहीं है ना। अगर इंडस्ट्रियल वर्कर वेज यहाँ होता तब ये बात ठीक थी, या वर्कर्स वेज भी होता तब भी ये बात ठीक थी। ग्रोथ मेजरमेंट नहीं, ग्रोथ को कुछ चेक करने के लिए नहीं होता ये। प्राइस फ्लक्चुएशन मेजरमेंट नहीं, प्राइस कितना फ्लक्चुएट कर रहा है उससे रिलेटेड नहीं है, लेकिन इन्फ्लेशन कितना आ रहा है in the case of industrial worker, उस चीज में ये बेस्ट रहेगा। ओके, उसमें होता ही है, पर अब ये भी नहीं है। Okay, consider the following statement. Humans have four paired major salivary gland. ठीक है, सेकंड है parotid gland are the smallest salivary gland present in human. Wrong code आप लोगों को बताना है, गलत क्या है, one only, two only, both या नन, बताइए। ह्यूमंस के, uh, have four paired major salivary gland, उनके पास चार, uh, सैलिवरी ग्लैंड होती हैं। और सेकंड कहती है कि जो पैरोटिड ग्लैंड होती है वो सबसे छोटी ग्लैंड होती है जो कि ह्यूमन में पाई जाती है। बताइए, जल्दी से आंसर करिए।
Okay, you said B. Others? A, okay. गलत बताना है, इस बात का भी याद रख लेना। रॉन्ग कोड आप लोगों से पूछा गया है। Right, B. So right answer is B, क्योंकि जैसे फ्यूचर ने बोला ये बिल्कुल सही है कि जो पैरोटिड ग्लैंड होती है वो सबसे बड़ी ग्लैंड होती है, स्मॉलेस्ट नहीं होती है, ठीक है। It is large salivary gland, जो कि कान होता है ना, कान के पीछे ये ग्लैंड होती है, ईयर के पीछे, that present in human, that's why B गलत हो जाएगा, फर्स्ट बिल्कुल सही है। Salivary gland in mammals are exocrine gland, produce saliva through a system of duct, right? Human के पास चार ग्लैंड होती हैं, एक वन इज पैरोटिड और शुभमंडिबुलर, शुभलिंगुअल और tubarial and hundred of minor salivary gland, और जो छोटी छोटी ग्लैंड होती है वो हंड्रेड्स मिल जाती हैं। जो पैरोटिड ग्लैंड है are the largest salivary gland, they are located just in front of the ear, just in front of the ear के ये वहां पे मिलती हैं। बिल्कुल B is the right answer. At present level of technology, which activity can be successfully carried out using drones? कौन सी एक्टिविटी यूजिंग ड्रोन से हो सकती है, किसको ड्रोन की सहायता से किया जा सकता है जो आज की टेक्नोलॉजी है? Spraying pesticide on a crop field, inspecting the crater of an active volcano. Right code क्या है? One only, two only, both या नन? बताइए। आज जो टेक्नोलॉजी है जिसको हम यूज करते हैं उसकी सहायता से, उसकी हेल्प से हम ड्रोन की किस एक्टिविटी को सक्सेसफुली कैरी कर पाते हैं? Spraying pesticide on crop field, inspecting the crater of an active volcano. C, okay done. चलिए बिल्कुल सही, C is the right answer. दोनों हम कर सकते हैं। क्रॉप फील्ड जो होती है वहां पे हम पेस्टिसाइड छिड़क सकते हैं, डाल सकते हैं ड्रोन की हेल्प से। सेकंड जो एक्टिव वोल्केनो है, ऑल्दो हम वहां नहीं जा सकते, वहां नहीं जा सकते, लेकिन वो जो क्रेटर है यानी कि ऊपर वाला जो हिस्सा है उस एक्टिव वोल्केनो का, उसको इंस्पेक्ट तो कर सकते हैं, उसको चेकआउट तो कर सकते हैं। ओके, यस, ड्रोन के बारे में पूछ रहे हैं ना, तो C is the right answer. Active volcano की क्या फीचर्स होते हैं, किस वोल्केनो को आप एक्टिव वोल्केनो बोलोगे?
ड्रोन एक इक्विपमेंट होता है, लाइक मतलब कुछ क्या कहते हैं उसे आप, हवा में वो उड़ता है ड्रोन, सुना देखा होगा आपने। इक्विपमेंट होता है जिसमें काफ़ी ऊपर ऊंचाई तक वो चला जाता है। आजकल तो मैरिज वगैरह में भी यूज होने लगा है। Drone can go anywhere where volcanologist can't. Drone वहाँ जा सकता है जहाँ पे वोल्केनोलॉजिस्ट नहीं जा सकते, जैसे क्रेटर और वोल्केनो को इंस्पेक्ट करने के लिए ये वोल्केनोलॉजिस्ट नहीं जा सकते, बट ड्रोन जा सकता है। जैसे कि हवाई रीजन में, हवाई यूएसए के पास है, है ना, एक छोटा आइलैंड एक्टिव एक्टिव वोल्केनो है, वहाँ पे botanist are using drones to hunt down rare plant in hard to reach places like cliff. यानी कि जो बॉटनिस्ट हैं वो ड्रोन की सहायता लेते हैं ताकि वहाँ पे प्लांट को देख सके in hard to reach places like cliff, वहाँ पे पहुँच सके। Consider the following statement, static based question है ये, Current Affairs से रिलेटेड था तो आपके स्टैटिक में भी ये डाल दिया गया। हम्म हम्म वही वही। The fifth schedule The fifth schedule of the Constitution deals with the administration and control of scheduled area and scheduled tribe in any state except the four state of Assam, Meghalaya, Tripura or Mizoram. Governor is empowered to organize and reorganize the autonomous district. Right code क्या है? One only, two only, both या none? बताइए। जो फिफ्थ शेड्यूल है कॉन्स्टिट्यूशन का, पहली स्टेटमेंट क्या कह रही है? पहला शेड्यूल, फिफ्थ शेड्यूल जो है वो शेड्यूल एरिया और ट्राइब के बारे में बात करता है कि सभी स्टेट में, लेकिन सिर्फ चार को छोड़ के, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम। सेकंड कहता है कि गवर्नर के पास ये पावर होती है कि वो ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट बना सकते हैं। You said C, right? Everyone must answer, everyone. Easy question है, इतना टफ नहीं है। ओके, सभी आंसर करिए। सी, राइट। चलिए आगे। जिन जिन पॉइंट पे आपको फोकस ज़्यादा करना है ना, उनको ज़्यादा मार्क किया कीजिए। अब देखो फिफ्थ शेड्यूल हमें पता है कि ये जो है शेड्यूल एरिया और शेड्यूल जो ट्राइब होते हैं उनको कंट्रोल करता है, उनको एडमिनिस्ट्रेशन करता है, इस बात का हमें पता है। लेकिन क्या सभी स्टेट में करता है या किस स्टेट में नहीं करता है या करता है, वो चीज़ हमें कंफ्यूजन में है। तो ये याद रखो, इसको माइंड लगाइए कि Assam, Meghalaya, A M T M या फिर एम एम टी या किसी भी तरीके से आप याद करो, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, ये चार ऐसे स्टेट हैं जहाँ पे ये फिफ्थ शेड्यूल अप्लाई नहीं होता। सेकंड क्या कहता है कि जो ये होता है गवर्नर होते हैं उनको ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट बनाने की पावर होती है, चाहे तो वो कोई नया डिस्ट्रिक्ट ऑटोनॉमस बना सकते हैं या फिर जो एग्जिस्टिंग है उसको रीऑर्गेनाइज भी वो कर सकते हैं। तो सिक्स सी बिल्कुल सही होगा। Sixth schedule of the constitution deal with the administration of the tribal area in four north eastern state. ये जो स्टेट छोड़े हैं हमने फिफ्थ शेड्यूल में, उनको कौन देखता है? सिक्स्थ देखता है। इनके यहाँ जो ट्राइबल रहते हैं उनको कौन देखता है? सिक्स्थ शेड्यूल देखता है। Is that clear? Consider the following statement. The right to protest peacefully is guaranteed by the Constitution of India. The right to freedom of speech is subject to reasonable restrictions. Right, Ranjit? Right of freedom of speech is subject to reasonable restrictions. Which of the above statement is are correct? Correct statement आप लोगों को बतानी है। One, two, both, none. Peacefully protest करना, क्या ये राइट कॉन्स्टिट्यूशन ने दिया है? जो right to freedom of speech है उस पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, इस सब्जेक्ट टू रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस, क्या कुछ ऐसा है? क्या ये दोनों सही है या दोनों गलत हैं या कोई एक सही है? बाकी सब करो। Only four student answer till now. चलिए, राइट टू प्रोटेस्ट पीसफुली, ये वर्ड यहाँ लिखा है पीसफुली, इसको अच्छे से पढ़ लेना। शांति से अगर आप प्रोटेस्ट करते हो वो मान्य है, लेकिन आप आ, मतलब शांति से नहीं करते हैं, पीसफुली नहीं करते हैं, that is not allowed, that is not guaranteed by the constitution of India. Okay, so ये वाली चीज तब ठीक गलत हो जाती जब पीसफुली ना लिखा होता, तो अभी ठीक है ये। Right to freedom of speech that is mention in article 19। Article 19 में रिस्ट्रिक्शंस दी जाती हैं, लाइक पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए, सोवरेनिटी को मेंटेन करने के लिए, ठीक है। ये सारी जो है वो रिस्ट्रिक्शंस हैं, बट रिस्ट्रिक्शंस रीजनेबल होनी चाहिए तभी उन पे लगाई जाएँगी। तो दोनों बिल्कुल सही है। सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको सही माना था कि जो right to peaceful protest against a law but made it unequivocally clear that public ways and public spaces can't be occupied that too indefinitely. Supreme court ने ये बात बोली थी कि अगर सरकार ने कोई कानून बनाया है, ठीक है, कोई लॉ बनाया है, लोगों को वो पसंद नहीं आया, दे उनके अगेंस्ट है वो चीज, then right to protest peacefully करने का अधिकार पब्लिक को है, प्रोटेस्ट वो कर सकते हैं, लेकिन उसके टाइम पे कोई भी पब्लिक जो प्रॉपर्टी है, पब्लिक जो स्पेस है, वहां पे कोई उद्गम नहीं मचाएंगे, पीसफुली वो करेंगे, that can not be occupied. Dissent and democracy go hand in hand, यानी कि आपका इरादा और जो डेमोक्रेसी है वो दोनों साथ में चलनी चाहिए। रूल एंड ऑर्डर भी मेंटेन होना चाहिए और अगर कोई लोग गलत है, कोई लोग सही नहीं है तो उसके खिलाफ लोगों को अपने विचार भी प्रस्तुत करने चाहिए। बट जो प्रोटेस्ट होगा वो डेजिग्नेटेड एरिया में और जो है पीसफुली होना चाहिए। ठीक है, तो I hope कि अब ये चीज़ें हमेशा आपको याद रहेंगी। रिस्ट्रिक्शंस क्या होती हैं? इंटरेस्ट ऑफ सॉवरेनिटी, इंटीग्रिटी और पब्लिक ऑर्डर, ये सारे रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाती हैं। Yes Ranjit, right. Poverty and Shared Prosperity 2020 report is released by which of the following? ये रिपोर्ट अभी रिलीज हुई है, वो किसके द्वारा हुई है? वर्ल्ड बैंक के द्वारा, मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी के द्वारा, यूनेस्को के द्वारा या आईएमएफ के द्वारा? गाइस पता है आप लोग ना बार बार आ रहे हो, बार बार जा रहे हो, क्लास आप लोगों को समझ नहीं आ रही, जस्ट let me know, मुझे बताइए। कोई क्वेश्चन नहीं समझ आ रहा, इंग्लिश में है या हिंदी में ज़्यादा है, लैंग्वेज प्रॉब्लम है, टफ है, आप लोगों को नहीं आते हैं, लेट मी नो वंस, बताइए एटलीस्ट। आपकी प्रॉब्लम तो रिजोल्व होनी चाहिए ना, आप बताएँगे नहीं तो रिजोल्व नहीं होगी, ठीक है। सेकेंड थिंग, अगर आप ऐसे आते जाते रहेंगे, इंटरेस्ट नहीं लेंगे क्लास में, तो ये समझिए क्वेश्चंस आपको आसानी वाले क्वेश्चन भी नहीं आएँगे। Please stay in the class, आधे घंटे की और बात रह गई है, please stay in the class और अच्छे से क्वेश्चन को आंसर करिए। रिलैक्स होके मत बैठिए, एक्टिव होके बैठिए, राइट, और आंसर करिए। Questions are very important. I M F, okay, D, fine. Poverty and shared prosperity report किसके द्वारा रिलीज हुई है? शुभम, लैंग्वेज इंग्लिश में है, आपको हिंदी में करनी है क्या? पूरा लिख के तो पूरा बताइए, डाउट छोड़ देते हैं। हाय, हेलो, इस answer is a. World Bank के द्वारा इस रिपोर्ट को रिलीज करा गया है, ठीक है, मॉनेटरी फंड के द्वारा नहीं है, ठीक है। बताइए ना, एटलीस्ट बताने से प्रॉब्लम रिजोल्व होगी ना। मैं अब आपको जो भी क्वेश्चन है उसको हिंदी में सारा ट्रांसलेट करके सुना दूँगी, फिर आप आंसर कर देना। पॉवर्टी और जो शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी रिपोर्ट है, यानी कि गरीब जो रिपोर्ट आई थी वो वर्ल्ड बैंक के द्वारा आई थी। It is a biennial report of the World Bank. ये रिपोर्ट जो है वर्ल्ड बैंक के द्वारा है, बाइनियल रिपोर्ट है। बाइनियल रिपोर्ट क्या होती है बताइए, बहुत बार मैं बता चुकी हूँ। This report provided global audience with the latest and most accurate estimate on trend in global poverty and shared prosperity. पूरे ग्लोबल लेवल पे, पूरे वर्ल्ड लेवल पे पॉवर्टी क्या है, यानी कि पॉवर्टी रेशियो क्या चल रहा है, किस कंट्री में कितना ज़्यादा पॉवर्टी है और उनका प्रॉस्पेरिटी है, शेयर्ड प्रॉस्पेरिटी, उसके हिसाब से इस रिपोर्ट को लाया गया है। ओके, Consider the following statement regarding National Air Quality Index. NAQI से रिलेटेड क्वेश्चन है कि हमारी एयर क्वालिटी इंडेक्स ये रिलीज हुआ है। पहली स्टेटमेंट कहती है it was launch in 2014। NAQI जो इंडेक्स है वो 2014 में लॉन्च हुआ और इसकी एक आउटलाइन थी, वो क्या थी? One number one colour one description. ये उसकी क्या थी? आउटलाइन थी। Measurement of air pollute, quality is based on 12 pollutant. ये जो उनकी क्वालिटी का मेजर करते हैं वो 12 पॉल्यूटेंट है जिनके बेस पे ये मेजरमेंट की जाती है। It has been developed by the CPCB in consultation with the IIT Kanpur. यानी कि ये CPCB ने IIT Kanpur के साथ मिलके इसको डेवलप करा है। सही आंसर क्या है? राइट कोड बताइए। 1 only, 2 only, 1 and 3 only, 2 and 3 only. Right, 2 year. National Air Quality Index, very popular question. 2014 में लॉन्च हुआ था क्या? पहली स्टेटमेंट से आपको आंसर मिल जाएगा। और इसकी आउटलाइन 1 नंबर 1 कलर और 1 डिस्क्रिप्शन है। सेकेंड स्टेटमेंट गलत क्यों है? वाई इट इज रॉन्ग, वो भी बताइए। जी, C is the right answer. First और थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, सेकंड गलत है क्योंकि एयर क्वालिटी का मेजरमेंट 12 नहीं 8 पॉल्यूटेंट पे होता है। ओके, पॉल्यूटेंट माने PM 2.5, PM 10, nitrous oxide, sulphur dioxide, ये सारे हम पढ़ चुके हैं ना। कभी-कभी, अ, टूटे-टूटे क्वेश्चंस में आता है कि PM 10 और PM 2.5 ये सारे पॉल्यूटेंट होते हैं और इन्हीं के बेस पे ये जो इंडेक्स है वो निकाला गया है। ये टोटल नंबरिंग में 8 है। It was launch in 2014, 1 colour 1 number 1 description. 8 pollutant है, PM 10, PM 2.5, nitrogen dioxide, sulphur dioxide और carbon monoxide, ozone, ammonia and lead. ये आठों के आठ है, ये आप यहाँ से रीड कर लेना। बिल्कुल इनकी कैटेगरी भी है, 6 कैटेगरी है। Good, satisfactory, moderately polluted, poor, very poor और सीव। ये कैटेगरीज हैं जिनके हिसाब से उनको इंडेक्स की रैंकिंग दी जाती है। अगर कंडीशन ज़्यादा खराब है तो पुअर दे दिया, सीवर दे दिया, अगर ओके ओके है तो उसको मॉडरेटली दिया जाता है। इस तरीके से इंडेक्स रैंक जो है वो दिए जाते हैं। न्यूज़ में इसीलिए था क्योंकि दिल्ली की जो एयर क्वालिटी है वो पुअर जोन में है, यहाँ पर है, तो ये समझिए कि काफ़ी ज़्यादा खतरा है वहाँ पे। On the Central Pollution Control Board air quality index, उनके द्वारा जो इंडेक्स निकाला गया है उसके हिसाब से दिल्ली की जो एयर क्वालिटी है वो पुअर जोन में आती है। Consider the following statement regarding Pradhan Mantri Svanidhi scheme. Svanidhi scheme है ये, उससे रिलेटेड आपको आंसर करना है। It will provide working capital loan to street vendor to resume their livelihood during lockdown. Ministry of Housing and Urban Affairs signed a MOU with Zomato to onboard street food vendor, uh, food vendor on its e-commerce platform. पहली स्टेटमेंट ये कहती है कि ये जो वेंडर होते हैं, स्ट्रीट वेंडर होते हैं, इस स्कीम के तहत उन्हें वर्किंग कैपिटल लोन मिल जाएगा, यानी कि कुछ अमाउंट का कैपिटल लोन जो उन्हें मिल जाएगा ताकि इस लॉकडाउन के टाइम पे वो अपना जीवन जो है वो यापन कर सके, जीवन जी सके। ठीक है। सेकंड कहती है कि मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग और अर्बन अफेयर ने एक एमओयू साइन करा है जोमैटो के साथ ताकि स्ट्रीट फूड वेंडर डिजिटलाइज हो जाए, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे चले जाए, उनके ऑर्डर जो है वो डायरेक्टली उनके फ़ोन पे आए, जोमैटो से ऑर्डर आते हैं जिस तरीके से आप लोग को पता ही है, तो इस तरीके से स्ट्रीट फूड वेंडर जो होते हैं उनको ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे ला दिया गया है। राइट कोड आप लोगों को बताना है, one only, two only, both या नन, बताइए। A, okay, C, fine. Street food vendor जो होते हैं उनसे रिलेटेड ये क्वेश्चन है। Everyone must answer, everyone. Okay, A और सी में कंफ्यूजन है, यानी कि आप लोगों को सेकंड वाली स्टेटमेंट में डाउट है। सेकंड गलत ही है, A is the right answer. ठीक है, A is the right answer because यहाँ पे सिर्फ एक छोटी सी गलती है कि जोमैटो के साथ नहीं करा, स्विगी के साथ करा है, राइट, बस इतनी सी गलती है, बाकी सब ठीक है। अभी जो ministry of housing urban affair ने एक एमओयू साइन करा है स्विगी के साथ, यानी कि जो अब स्ट्रीट वेंडर होंगे, अब ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे वो आ गए हैं, स्विगी पे आ गए हैं। आप स्विगी पे ऑर्डर करोगे, स्विगी वाला इन स्ट्रीट वेंडर से ऑर्डर लेके आपके घर तक पहुंचा देगा, इनको एक्स्ट्रा बेनिफिट होगा। ठीक है, सेकेंड, इस स्कीम के तहत, स्वनिधि स्कीम के तहत वो अगर चाहें तो वर्किंग कैपिटल लोन भी ले सकते हैं। Prime minister street vendors Atmanirbhar Nidhi, पूरा नाम क्या है? Street vendors Atmanirbhar Nidhi scheme. It was announced as part of economic stimulus 2 under the Atmanirbhar Bharat Abhiyan और इस अभियान के तहत इस स्कीम को लॉन्च करा गया है। इसमें करीबन 50 लाख और उससे ज्यादा स्ट्रीट वेंडर को बेनिफिट मिलेगा। कहाँ के? पर अर्बन, पेरी अर्बन, एक्चुअली ये पेरी अर्बन और रूरल एरिया, जो अर्बन हाफ अर्बन एरियाज होते हैं और जो रूरल एरियाज होते हैं उनकी जगह में जो स्ट्रीट वेंडर होंगे उनको बेनिफिट मिलेगा। Digital transaction through cash back incentive up to 1200 per annum, यानी कि जो डिजिटल ट्रांजेक्शन है वो ज़्यादा इंप्रूव हो जाएँगी। कैश बैक इंसेंटिव इन्हें मिलेगा करीबन पच-, अ, 1200 हर साल। This scheme will transform the business of street vendor across cities by giving customer online. अब स्ट्रीट वेंडर को भी जो कस्टमर मिलेंगे वो ऑनलाइन मिलेंगे। Okay, yes. Which of the following statement is are true about the Ayush system? Ayush system से रिलेटेड क्या सही है? It will enhance accessibility to achieve universal health coverage for affordable treatment. It will reduce burden on secondary and tertiary healthcare facility. It will help in achieving SDG 3 target. Right code क्या है? 1 only, 2 and 3, 3 only या all are true? बताइए जल्दी। आयुष सिस्टम क्या है? ये आयुष में पहला स्टेटमेंट कहती है कि it will enhance accessibility to achieve universal health coverage for affordable treatment. सभी लोगों के पास यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज को ये एनहेंस करेगा, उसको बढ़ाएगा और सभी को अफोर्डेबल ट्रीटमेंट मिलेगा। सेकंड कहता है कि जो सेकेंडरी और टर्शरी हेल्थ केयर फैसिलिटी थी आ, उसके तहत जो आयुष्मान आया था उसको ही उस पे बर्डन ये थोड़ा कम कर देगा। थर्ड कहता है कि it will help in achieving SDG की 3 जो है एसडीजी 3 है उसके टारगेट को अचीव करने में भी हेल्प करेगा। बिल्कुल सही, D is the right answer. Ayush का पूरा नाम क्या है? आयुर्वेद, योगा, ने-, अ, नेचुरोपैथी, उनानी, सिद्धा, सोवा रिग्पा और होम्योपैथी। ठीक है, ये पूरा नाम है आयुष का। Ayush is an implementation of SDG 3 good health and wellbeing. SDG 3 क्या है? Good health and wellbeing as mandated by the NITI Aayog, उसको भी इम्प्लीमेंट करेगा। नेशनल आयुष मिशन आया था जो कि डिपार्टमेंट ऑफ आयुष के द्वारा ही लॉन्च करा गया under the ministry of health and family welfare during the 12th plan for implementation through states and UTs.
Okay, यानी कि ये डिपार्टमेंट ऑफ आयुष के द्वारा लॉन्च करा गया। Ministry of health and family welfare के अंदर ये मिनिस्ट्री थी और ट्वेल्थ प्लान था तभी तभी सारे स्टेट और यूटी में इसको इम्प्लीमेंट कर दिया गया। नेशनल आयुष मिशन के ऑब्जेक्टिव क्या है कि मेडिकल सिस्टम को प्रमोट करना और कॉस्ट इफेक्टिव सर्विसेज प्रोवाइड करना, एजुकेशनल सिस्टम को स्ट्रेंथन करना, क्वालिटी जो है आयुर्वेद की, सिद्ध की, यूनानी की, होम्योपैथी की, इन सब की जो क्वालिटी है उसको एनफोर्स करना, उसको बनाए रखना। क्लियर है क्या? सेकेंडरी और टर्शरी हेल्थ केयर थी ना आयुष्मान केयर में, उसमें प्राइमरी नहीं इंक्लूड थी, वो वाली सर्विसेज को ये हेल्प करेगा, उन पे बर्डन जो है वो कम आएगा। उनके साथ के साथ ये वाली चीज़ ऐड हो गई है तो उस पर बर्डन कम पड़ेगा। Good morning Samiksha, how are you? Okay. Which of the following state makes boundary with both Myanmar and the Manipur? कौन सा स्टेट है इन सब में से जो मणिपुर और म्यांमार के दोनों के साथ बाउंड्री बना रहा है? मैप बेस्ड क्वेश्चन है। यहाँ पे आपकी बहुत ज्यादा कंफ्यूजन, अगर आपने सही आंसर कर दिया तो दूर हो जाएगी और गलत करा तब हम बता के सब कंफ्यूजन को दूर कर देंगे। Which state makes boundary with both Myanmar और मणिपुर? नागालैंड, असम, मिजोरम, त्रिपुरा या अरुणाचल? बताइए। One two five, three four five, one two, one and three या डी कहता है कि ऑल एक्सेप्ट टू, सभी हैं सिर्फ सेकंड को छोड़ के। हम्म, बताइए। हेलो, म्यांमार और, अ, मणिपुर दोनों के साथ ये बाउंड्री बनाना होना चाहिए। नागालैंड, असम, मिजोरम, त्रिपुरा या अरुणाचल? राइट कोड बताइए ना, कोड में से आंसर करो। One two five, one and three, three four five या डी कहता है कि सभी हैं सिर्फ सेकंड को छोड़ के। माइंड लगाइए, मैप को विजुअलाइज करिए। वन एंड थ्री यानी कि नागालैंड और मिजोरम। ओके, नेक्स्ट वन ए यानी कि हम्म सभी करिए।
Which state makes boundary with both Myanmar और मणिपुर दोनों के साथ बाउंड्री बनाता हो? नागालैंड, असम, मिजोरम, त्रिपुरा या अरुणाचल प्रदेश? Three four five. Mind, mind को विजुअलाइज करिए, मैप को विजुअलाइज करिए माइंड में, सोचिए कि कहाँ कहाँ पे क्या क्या है। चलिए, B is the right answer, one and three only. ठीक है, फाइव की बात आती है, अरुणाचल इसके साथ बाउंड्री नहीं बना रहा है म्यांमार के साथ, ओके, वो उसके साथ बाउंड्री नहीं बना रहा है। सेकंड, अ, अगर हम बात करें फोर की, त्रिपुरा, त्रिपुरा भी बाउंड्री नहीं बनाता है। मैप को देखते हैं, देखो ये है मिजोरम, हमने किसका पूछा है, मणिपुर और म्यांमार का। ये है मणिपुर और ये है म्यांमार। अब मणिपुर के साथ मिजोरम इधर नीचे से बाउंड्री बनाता है और मणिपुर के साथ ऊपर से बाउंड्री बना रहा है नागालैंड। तो मिजोरम और नागालैंड ये दोनों ही आंसर ठीक हो जाएँगे, one and three only. Second thing, जब हम त्रिपुरा की बात करें तो त्रिपुरा सिर्फ मिजोरम के, अ, साथ बाउंड्री बनाता है, मणिपुर के साथ भी नहीं बना रहा है ये, ठीक है। तो ये मणिपुर के साथ, मणिपुर ऊपर आ गया, इसके साथ बाउंड्री नहीं बना रहा है, तो त्रिपुरा यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। सेकंड असम, असम सिर्फ मणिपुर के साथ बाउंड्री बना रहा है, मणिपुर के, अ, म्यांमार के साथ नहीं बनाता, दैट्स वाई हम असम को कैंसिल कर देंगे। इसके बाद अरुणाचल, अरुणाचल जो है वो म्यांमार के साथ बाउंड्री बना रहा है, मणिपुर तो नीचे आ गया, ठीक है, समझ पा रहे हो ना आप अच्छे से। अरुणाचल सिर्फ म्यांमार के साथ है, इधर नहीं है, नीचे नहीं आ रहा है। फिर असम सिर्फ मय-, मणिपुर के साथ है, म्यांमार के साथ नहीं है। सिर्फ दो स्टेट ऐसे हैं जो कि मिजोरम और नागालैंड, वो मणिपुर के साथ और म्यांमार दोनों के साथ बाउंड्री बनाते हैं। इस तरीके के क्वेश्चन रियली बहुत ज़्यादा, अ, मतलब, क्या कहते हैं, कंफ्यूजिंग होते हैं। Which of the following statement is are wrong about the Central Vigilance Commission, CVC के बारे में क्या गलत है statement? It is an apex vigilance institution free of control from any executive authority monitoring all vigilance activity under the central government and the state government. Second कहता है कि इंडिपेंडेंट बॉडी है जो कि रिस्पॉन्सिबल होती है सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट को। सी कहता है दोनों सही है, डी कहता है नन, एक भी सही नहीं है।
CVC, Central Vigilance Commission. Polity की हमने जो सीरीज करी थी उस सीरीज में आप लोगों ने सीवीसी करा होगा। सीबीआई और सीवीसी मैंने मर्ज करके करवाया था, तो उसमें से आपने आंसर करना है कि क्या सही है। Okay, Central Vigilance Commission, you said B. Everyone must answer, सभी आंसर करिए। ए, बी और सी तीनों में काफी कंफ्यूजन है। सी वी सी पढ़िए स्टेटमेंट को। पहली कहती है कि एपेक्स है, सबसे बड़ी है, एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी का कोई दबाव नहीं है इस पे, सभी विजिलेंस एक्टिविटी खुद चेक करती है, मॉनिटर करती है अंडर द सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों की जो गवर्नमेंट में कोई विजिलेंस एक्टिविटी है तो उसको सीवीसी चेक करता है। सेकंड कह रहा है कि इंडिपेंडेंट बॉडी है जो कि सिर्फ रिस्पॉन्सिबल पार्लियामेंट को है, क्योंकि किसी के दबाव के अंदर नहीं है तो रिस्पॉन्सिबल सिर्फ पार्लियामेंट को है। Right, so B is the right answer. यार स्टेट गवर्नमेंट के लिए स्टेट विजिलेंस कमीशन है, सेंट्रल क्यों उनके, उनके उसमें पड़ेगा, क्यों उनको चेक करेगा बताइए? स्टेट के लिए स्टेट विजिलेंस है, सेंटर नहीं चेक करेगा ना। दैट्स वाई, uh, हमने पूछा था रॉन्ग स्टेटमेंट, गलत कोई भी नहीं है। एक मिनट, गलत, इसका आंसर बी होगा। Right, right answer will be A. हमने इसमें रॉन्ग पूछा था, मुझे लगा कि सही पूछ रहे हैं, सॉरी, रॉन्ग पूछा था तो A will be wrong answer, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट ने यहाँ पे काम खराब कर दिया, ये वाली चीज नहीं होती। बी सही है स्टेटमेंट, ए आपका आंसर होगा इस क्वेश्चन में। सीवीसी जो है वो सेटअप करा गया था सरकार के द्वारा 1964 में, किसकी रिकमेंडेशन पे? Committee on prevention of corruption. एक ये कमेटी बनी थी प्रिवेंशन ऑफ करप्शन, उस कमेटी के नाम पे इसे एस्टैब्लिश करा गया था। 2003 में बाद में पार्लियामेंट ने इसको स्टैट्यूटरी का स्टेटस दे दिया था। तो अब ये इसका स्टेटस क्या है? स्टैट्यूटरी है, ठीक है। CVC is not controlled by any ministry, any department. It is depend, independent body which is only responsible to the parliament. ये स्टेटमेंट कहती है कि इंडिपेंडेंट बॉडी है जो कि सिर्फ पार्लियामेंट को रिस्पॉन्सिबल है। ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Hi Akanksha, how are you?
ठीक है, सो, अ, इसमें सिर्फ आपका ये आंसर होगा। सीवीसी रिसीव करती है कंप्लेंट ऑन करप्शन और मिसयूज ऑफ ऑफिस। जब करप्शन का कोई केस होता है तो सीवीसी पे जाएगा और, अ, या फिर मिसयूज ऑफ ऑफिस होता है तब इस पे जाएगा, और उसके लिए रिकमेंड करती है अप्रोप्रिएट एक्शन की किस तरीके से काम करा जाएगा, उसको सिर्फ रिकमेंड करती है। सेंट्रल गवर्नमेंट, लोकपाल और विसल ब्लोअर, ये तीन ही ऐसी ची-, अ, ऐसे एरिया हैं जो कि सीवीसी को अप्रोच कर सकते हैं। यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट सीवीसी के को कोई केस भेज सकती है, लोकपाल भेज सकता है या विसल ब्लोअर बोल सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट नहीं लिखा है, वो याद रख लेना, जो कि फर्स्ट स्टेटमेंट गलत करता है। With reference to the National Pharmaceutical Price Authority, consider the following statement. NPPA से रिलेटेड क्वेश्चन है, उसके लिए आपको स्टेटमेंट पढ़नी है और वो बताओ। It is an independent body of expert under Department of Pharmaceutical, Union Ministry of Chemicals and Fertilizer. It implement and enforce the provisions of the Drug Price and Control Order. It rendered advice to central government on change in the drug policy. Right code क्या है? One only, three only, all are true या फिर नन ऑफ द अबव। ये स्वीक्रम होगी। छह बजे है शाम को, डेली होती है, कल भी हुई थी। आप लोग ज्वाइन नहीं कर रहे हो वहां पे। National Pharmaceutical Pricing Authority NPPA independent body है एक्सपर्ट की, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल के अंदर आती है, जो कि यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल और फर्टिलाइजर के अंदर है। सेकंड कहती है कि ड्रग प्राइस कंट्रोल ऑर्डर से रिलेटेड जो भी प्रोविजन होते हैं उनको ये इम्प्लीमेंट करता है। थर्ड स्टेटमेंट कहती है कि जो एनपीपीए है वो सेंट्रल गवर्नमेंट को एडवाइस देते, देता है ड्रग पॉलिसी से रिलेटेड अगर कोई चेंज लाने हैं तो एडवाइस करता है सेंट्रल गवर्नमेंट को। ठीक है, चलिए बताइए, one only, three only, all are true या फिर none of the above. C, okay fine. Three only यानी कि बी कह रहे हो क्या आप? NPPA National Pharmaceutical Pricing Authority, बताइए, फास्ट, do fast answer.
समीक्षा, चलिए C is the right answer. तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है इसकी। अ, जो एनपीपीए है वो एक तो इंडिपेंडेंट बॉडी है, एक्सपर्ट ने मिलके इसको बनाया है, डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल के अंदर है, ये बात ये बताई देता है, under the union ministry of chemical and fertiliser. तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट ठीक हो जाएगी। ये इंप्लीमेंट करता है ड्रग प्राइस कंट्रोल ऑर्डर से रिलेटेड जो भी प्रोविजन होते हैं उनको चेकआउट करता है, इंप्लीमेंट करता है और सेंट्रल गवर्नमेंट को एडवाइस करता है। 97 में ये बना था, अभी न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि एनपीपीए ने हाइक कर दिए ceiling price of 12 essential first line treatment drug. Drugs के जो फर्स्ट लाइन जो ट्रीटमेंट ड्रग होते हैं उनके प्राइसेस को हाइक कर दिया है। Crucial in the public health programme by 50% to ensure availability of this drug, क्योंकि सप्लाई कम हो गई है। जब सप्लाई कम हो और, अ, क्या कहते हैं डिमांड ज़्यादा हो तो उस टाइम पे प्राइस ऑटोमेटिकली बढ़ जाते हैं। सिमिलर वे में अभी भी एनपीए ने वही करा है कि 50% सप्लाई एकदम कम हो गई है, डिमांड तो उतनी ही है, इवन इंक्रीज ही होती है, तो इसलिए उसके प्राइस जो है वो बढ़ गए हैं। Okay, uh, consider the following statement about National Thermal Power Corporation Limited. National Thermal Power Corporation Limited. It is a central public sector undertaking under the Ministry of Power, India's largest energy conglomerate with roots planted way back in 1975 to accelerate power development in India. It provides reliable power and related solution in economical, efficient and environment-friendly manner, driven by innovation and agility. D कहता है चारों ठीक, तीनों स्टेटमेंट ठीक है। All are true. National Thermal Power Corporation Limited, which, which, which is, uh, sorry, which is true answer? NTPC. First statement है कि ये सरकार की कंपनी है, सरकार की अंदर आती है, पब्लिक सेक्टर है और मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंदर ये है। सेकंड कहती है कि इंडिया की लार्जेस्ट एनर्जी कॉन्ग्लोमेरेट है जो कि, अ, 1975 में बनी थी to accelerate power development in India. फिर कहती है कि इसकी, इससे क्या होगा कि जो रिलायबल पावर होते हैं और उससे रिलेटेड जो सॉल्यूशंस होते हैं वो मिल जाएँगे इकोनॉमिकल, एफिशिएंट और एनवायरनमेंट फ्रेंडली मैनर में। Yes, D is the right answer. NTPC एक सीपीसी, अ, सीपीएसयू है, सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है under the ministry of power. 2010 में इसको महारत्न का स्टेटस मिला था, महारत्न कंपनी का स्टेटस मिला था। NTPC allowed to use drone for research and inspection of thermal power project. अभी थर्मल पावर प्रोजेक्ट कैसे चल रहे हैं उनके इंस्पेक्शन के लिए ड्रोन को अलाउड कर दिया गया है। अब एनटीपीसी ड्रोन को यूज करेगा।
मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन, लेकिन अभी और उसके साथ साथ क्या न्यूज़ है कि ministry of civil aviation, director general of civil aviation have granted conditional exemption. उन्होंने इस बात पे एक शर्त रख दी कि एनटीपीसी को अगर डिप्लॉय करना है, एक आरपीईएएस यानी कि रिमोटली पायलटेड एयरक्राफ्ट सिस्टम को डिप्लॉय करना है रिसर्च और इंस्पेक्शन एक्टिविटीज़ के लिए, तो वो इन्हें इनमें करने के लिए शर्तों को पूरा करना होगा। Vindhyachal super thermal power station जो कि एमपी में है, Gadarwara super thermal power plant जो कि एमपी में है, और Sipat super thermal power project जो कि छत्तीसगढ़ में है। ओके, चलिए टाइम भी हो गया है, क्लास भी हो गई है। Now tell me how you feel today. आप लोगों को सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ आए कि नहीं आए? Everything is clear to you? किसी क्वेश्चन में कहीं दिक्कत ये हुआ हो कि नहीं समझ आया हो, या फिर सभी समझ आ गए और सभी आ क्वेश्चन टॉपिक आप लोगों ने पढ़ रखे थे? गाइज आप लोग आंसर नहीं करते तो फायदा ही कुछ नहीं है, ठीक है। प्लीज आंसर करिए, एक्टिव होके बैठिए क्लास में और अच्छे से आंसर क्या कीजिए वन बाय वन क्वेश्चंस का। क्लियर है? ओके, नो डाउट। चलिए क्लास को अभी हम एंड करते हैं। छः बजे शाम को क्लास होगी, शाम को छः बजे मिलते हैं ज्योग्राफी की सीरीज में। So I will wait for all you that you will be there. जो स्टूडेंट क्लास ऑफलाइन देखते हैं, बाद में देखते हैं, अगर उनका गाइस कोई भी इशू है, कोई भी कमेंट, कोई भी मैटर है, उनको नहीं समझ आया या फिर समझ, उनको काफ़ी अच्छा समझ आया, जो भी उनका फीडबैक है प्लीज़ वो कमेंट में दिखाया कीजिए। आप लोगों का भी जो फीडबैक है वो कमेंट में दिखाया कीजिए, सो that हमें पता चल जाए कि आप लोगों को किस तरीके से समझ आ रहा है। ठीक है, थैंक यू सो मच। और लाइक करना मत भूलिएगा क्लास को। टेलीग्राम में बहुत से ग्रुप होते हैं, उनमें शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए STUDY IAS चैनल को। STUDY IAS आप लोगों के लिए हमेशा नए नए स्टेप लेकर आता है, नए नए इनिशिएटिव लेकर आता है। उन इनिशिएटिव से आप हमेशा से रूबरू रहें, तो इसलिए आप STUDY IAS चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करो। Unacademy Ankita Jindal is my personal Telegram channel और STUDY IAS is official Telegram channel, तो आप दोनों में दोनों को ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, कुछ पढ़ रखे थे, डन। कुछ आप लोग कर लो, कुछ मैं आपको करवा दे करवा दूंगी, सो that आपका प्रीलिम्स क्लियर हो जाएगा। ठीक है।